हेलो डियर स्टुएंट्स वेलकम तु निधी साइन्स अकेडमी वी वर स्टुडिंग इलेक्ट्रोनिक कन्फिगरेशन ऑफ एलिमेंट्स एंड़ पिरोडिक टेबल इसने हमने इलेक्ट्रवन के बारे में पढ़ा था अपने टेबल में देख सकते हो हच्ट्रोजन और shifted सेकेंड पीरियर्ड में कौन-कौन से ऐलिमेंट्स आएंगे यह हम समझा चुके उसमें इलेक्ट्रोन किते रहेंगे और्बिटल्स में कौन-कौन से होंगे यह भी हम एक बार लिख लेता है लीतियम बेरियलियम और ऑक्सीन ऑक्सीजन यह हो गया फिर थर्ड पीरिड में कौन-कौन से रहेंगे सोडियम मेगनेशियम, अलुमिनियम और सिलिकॉन, फॉस्फोरस सल्फर, लूरीन, आरगन, एटीन के लिएगे यह हमने बता दिया था, इसका 1s2, 2s22 पे 6 कैसे और बिट फील होंगे फिर फॉर्थ पीरिड के भी हम एक लिख लेते हैं फॉर्थ पीरिड में आएगा, पॉटेशियम, कैल्शियम पॉर्थ निकल, पॉर्पर, जिंग पॉर्थ निकल, पॉर्पर, जिंग यह फॉर्थ पीरिड में आएगा फिर फिफ्ट पीरिड में कौन-कौन से आएगे हमें सबकी एक तरह से फिफ्ट पीरिड में कौन-कौन से आएगे यह देखो रब डियाम जब आप उसमें देखोगे अपने टेबल में तो आपको पता लग जाएगा पीरिड में कौन-कौन से आएगे लिखने से क्या नॉलेज भड़ती है कौन से पीरिड में कौन-कौन सा था उनको लर्ण तो करना ही है जो कि मैंने ट्रिक बताया है उससे आपको लिया हमने ग्रूप व्याइज उसको अल्रेडी लर्ण कर चुक है तो एक तरह समय पूरा टेबल लर्ण हो जाता है और यह हाइरोजन-हीलियम लीति है में ऐस एडि लर्ण हो जाता है फिर है यह 5ष्प Hudson तक था फिर 6 पूरिड आएगा इस सित्स पूरिड में आएगे फिफ्ट पियर्ड था, सिक्स पियर्ड में आएगा जिससे क्या होता है कभी आपको रेफर करना हो इसमें तो आप डिरेक्ट रेफर कर सकते हैं अच्छा कौन-कौन से ऐलिमेंट्स आएंगे आपको उस तक जाने की जरूत नहीं पिरडिक टेबल तक देखने की मैं तो यही सजेस्ट करूँगी कि आप जब भी आप अपना केमिस्ट्री की पढ़ाई शुरू करते हैं तो सबसे पहले एक पिरडिक टेबल बना के और उसका शॉर्ट फॉर्म जैसे हैं सिखाया है लर्निंग का उसका शॉर्ट फॉर्म वो एक जगे अपने वाल पे लगा लीजिए और उसे घुमते फिरते बार बार लर्न कीजिए तो वो तुरह लर्न हो जाएगा उसको बुक खोलेंगे तब ही लर्न होगा तो ऐसे नहीं होएगा तो उसको अपनी वाल पे पेस्ट कर लीजिए और उसे डेली एक बार जरूर रेड कीजिए अब हम पढ़ेंगे सेवन्थ पीरिड सेवन्थ पीरिड मतलब फिलिंग ओफ सेवन्थ एनर्जी लेवल और इसमें कौन-कौन से एलिमेंट आएंगे उनके यह मैं अब्रिवियेशन जो है शॉर्ट फॉर्म्स हैं वो दे देती हूं आपको जिससे आपको आसानी होगे लर्ण क्योंकि शॉर्ट फॉर्म में ही लर्ण इजी लिए होता है इस तरह से इनके नेम दियों गए है जिते एलिमेंट से थर्टी टू एलिमेंट से और सिक्स्टीन और बटल से इसको किस तरह से करना है और बिट्स जैसे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे यह पहले इस पी डी एफ क्लियर तो यह सेवन पीर्ड बताया है जो कहां से शुरू होगा से एटोमिक नमबर 87 से लेके 187 तक जाएगा और इसमें ज्यादा तर कौन से इंक्लूडेड है मैनमेड रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स इनमें इंक्लूडेड है और उसके बाद आप अपने यह जो है इनर ट्रांसीशन सीरीज जो है आप दीख रहोगे इनर ट्रांसीशन एलिमेंट्स पिरोडिक टे हुआ है जिनको हम बोलते हैं लेंथे नॉइड एंड एक्टे नॉइड तो उसके बाद आहां वह आएंगे ठीक है सेवं पिरिड के बाद हम पढ़ेंगे एक्टे नॉइड पढ़ा था इनर ट्रांसीशन एलिमेंट्स में कौन कौन से आते हैं आप लास्ट में अगर आप पिरियूडिक टेबल में देखेंगे इनर ट्रांस्यशन एलिमेंट्स में दो चीज़े आएंगे यह देखो खो बताया होगा मने तो यही जो है और क्या आएगा एक्टेनॉइट सीरीज इसमें आप elements आप उसमें देख रहे होगे अपने उसमें inner transition element में कौन-कौन से elements आएंगे आप वहाँ से उसको लिख सकते हो एक तो आए जाएंगे lengthenoids और दूसरे आएंगे actinoids ठीक है यह वाला आपका sixth period में था और यह seventh period है इसकी बारे मैं बताया है उसमें से कुछ portions लिए गए हैं तो 5F orbital होता है यह place separately इसले किया गया है bottom में okay bottom of periodic table क्योंकि इन में similarities है जिससे की clearly classification हो जाए इसलिए उनको periodic table से अलग रखा गया okay तो जैसे कोई element है 18 element है कैसे justify करोगे कि 18 elements हैं there are 18 elements in a question लिखता है अपर clear justify करो 18 elements हैं 5th period में periodic table की कैसे justify करोगे इसका solution हम इस तरह से देखेंगे तो n is equal to किता होगा 5th period है 5 है L is equal to क्या होगे जीरो वान टू थ्री तो order of increasing orbitals क्या है the order of increasing energy orbitals order of increasing orbitals are अभी energy हमने पढ़ा ना 5s उससे जदा 4d और यह 5p तो total number of कितने हैं available orbitals total number of orbitals available 9 है total number of orbitals orbitals available is 9 5th period में तो maximum number of electron क्या होगा accommodate 18 maximum number of electrons accommodate 18 तो therefore there are 18 elements in 5th period तो order of increasing 5s 4d 5 n is equal to 5 है 5th period में और L is equal to 0, 1, 2, 3 clear है तो total number of orbitals कितने हैं नाइं यह देखो 5th period के बारे में इसमें हमने clear लिए बता भी रखा यह रहा फिफ्ट is group wise electronic configuration group wise configuration कैसे करे गा है ग्रूप वाइज कैसे होता है, elements in same vertical column, groups of similar valency, यह जो है, vertically जब हम करेंगे, तो यह क्या कहा हैंगे, groups, अभी तक हम क्या पढ़ रहे थे, periods पढ़ रहे थे, periods जो होता है, वह horizontally होता है, जैसे all elements जो first group में है, उनकी valenture electrons दिया हुआ है, periodic atomic number, atomic weight, हमें पता लग जाता है, कुछ-कुछ हम देंगे, जैसे atomic number है, clear यह symbol है, उसका, और यह electronic configuration है, जैसे 3, hydrogen, helium, lithium, lithium का 3 है, electronic commission क्या होएगी, 1s2, 2s1, और helium, 2s1, इस तरह से भी इसको लिख सकते हैं, जैसे hydrogen का लिखते हैं, 1s1, helium का होता है, 1s2, तो हम helium 2s1 भी देख सकते हैं, clear, जैसे bracket में मैं लिख दू, hydrogen का किता होता है, 1s1, helium का 1s2, और lithium का 1s2, उसके बाद 2s1, तो हमने 1s2 की जगे क्या लिख दिया, helium लिख दिया, तो यह हो गया, achieve 2s1, clear, अब जैसे, sodium का कितना है, 11, तो उसको हम कैसे लिखेंगे, 1s2, 2s2, 2p6, 6, 7, 8, 9, 10, और 3s1, और क्या लिख सकते हैं, यह 10 तक किता हो गया, neon, neon, 3s1, तो इस तरह से भी किया जा सकता है, ऐसे ही, potassium का atomic number होता है, 19, देखें, 20 तक तो atomic number और atomic name आपको number और atomic name और नाम element का और उसके atomic number याद हो जाने चाहिए, तो potassium का 19 है, तो 1s2, 2s2, 2p6, यह तो 10 हो गया, उसके बार, 3s2, 2p6, और 4s1, यह उसको मैं ऐसे भी लिख सकते हैं, argon, 4s1, argon का 18 होता है, इसलिए उसको ऐसे भी हम लिख सकते हैं, यह दो तरीके बताए हैं, that we can write like this also, clear? अब ऐसे ही 37 है, Arab DM का, तो उसके लिए हम 1s2, 2s2, 2p6, 10 हो गया यह, फिर 3s2, 3p6, 3d10, then 4s2, 4p6, 5s1, तो कितना हो गया? 10, 18, 28, 29, 30, 36, 37 हो गया, तो इससे पहले आप देख लिए, यह 36 किता है, क्रिप्टाउन का है, तो अपन क्रिप्टाउन लिखके 5s1 करते हैं, इसी तरह से आगे से आगे होता जाता है, आपको clear हो, इसलिए मैं example दे रही हूँ गी किस तरह से हम electronic configuration लिखते हैं, इसलिए भी बताया था, पर अलग-अलग example करने से उसकी और आपको knowledge clear हो गया, अब देखें, 56 है जैसे, 1s2, 2s2, 2p6, यह 10 हो गया, फिर 3s2, 3p6, 3d10, 4s2, यहां तक 20 हो गया, clear, फिर 4p6, 4d10, 5s2, 5p6, और 6s1 हो गया, यहां फिर 55 ले लिया, zenon का, zenon और 6s1, इस तरह से भी कर सकते हैं, ठीक है, यह आपको clear है न, orbits में पहले 1s2, 2s2, 2p6 आता है, उसके 3s2, 3p6, 3d10, फिर d orbital चुरू हो जाता है, तो 4s2, 4p6, फिर 4d10, ओके, फिर 5s2, और 5p6, तो यह देखें, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, यह 18 हो गया, यह 28, यह 30, 36, यहां पर 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, तो यह 56 हो, इस तरह से clear हो गया, ठीक है, यह 10, ऐसे गिन लिया कीजिए, यह 10 हो गया, इखटे, 1s2, 2s2, यह, फिर 3s2, 3p6, और 3d10, यह आगे जाके हो गया, आपके, यहां तक हो गया, आपके पास, 30, यह 20 और यह 10, 30 हो गया, फिर उसके बाद काउंट कर लिया, 36, 46, 48, इस तरह से इसको calculate करते जाएं, तो यह हो गया, 55, clear, और फिर जी नॉन का किता होता है, जी नॉन का होता है, 54, तो उसको ऐसे करके लिखते हैं, तो यह उसके बाद है, जैसे, 87, 87 is a big number, आप कितना लिखोगे इसको, तो उसको लिखने का तरीक है, सीधा, अब इसको हम शॉर्ट में कैसे लिखेंगे, इससे पहले का आपको number पता है, तो 7 है, तो इसको learn कर लोगे, तो उससे पहले का atomic number जो है, वो लिखके आगे, आप इ 7S में आ जाएगा, इस तरह से आप orbitals का elements का first group है, valence shell electronic configuration जो है, उसे साब से, valence shell से, configuration से आप electronic configuration लिख सकते हैं, तो इसमें ये फिफ्ट और्बिटल जो हमने बताया था, उपर इसमें ये देखे, इसमें 18 है, इसमें 15S रहता है, 35P रहते हैं और 5, 4D रहते हैं तो टोटल नंबर ऑफ और्बिटल करते हैं, 9 तो 18 इलेक्टर में चाहिए अब हम क्या पढ़ेंगे, division of elements into S, P, D and F block and their characteristics अब हम पढ़ेंगे, division of elements into S, P, D and F blocks और उनकी क्या characteristics होता है तो आफवर प्रिंसिपल और electron configuration of atom है, वो प्रवाइड करते हैं, foundation, periodical classification वर्टिकल कॉलम्स को groups कहते हैं और similar properties होती हैं, same number of valences होती है type of atomic orbital, जो classify करते हैं, S block, P block, D block, F block helium exception है, वो S block पे है, पर वो place किया गया है, P block exception क्या है, helium it belongs to exception को में शादर, S block but it is placed in P block in the noble gas group, that is 18th of the group that is 18th of the group, देखो इस पे भी question आ सकता है, इसको लिख के रखने है क्योंकि completely filled valence shell है, hydrogen जो है, property metal की होती है, यह donate करता है, electron और property of non-metal भी होती, accepting one electron, तो noble gas configuration like that of helium इसलिए इसको top of the periodic table में रखा गया है, और completely valence stress में कि 2 है तो orbit fill हो जाता है, तो हम सबसे पहले आएंगे S block elements पे the S block elements जो होते हैं, elements जो group 1 में होते हैं, जिनको alkaline metals कहते हैं, group 1 में होते हैं, उनको हम alkaline metals पूलते हैं, कैसे classify किया गया है, वो मैं बता रहे हूं, alkaline earth metals पूलते हैं, इनकी क्या रहता है, NS1 और NS2 इनका respectively रहता है, low ionization होता है, strong tendency होती है donate करने की, और metallic collector जो होता है, वो increase हो जाता है, metallic, character and reactivity जो है, इसको learn कर लो, यह जैसे जैसे हम group में नीचे की तरफ जाते हैं, तो यह increase होती जाते हैं, it increases, as we go down to the group, group जैसे से नीचे जाएंगे, reactivity और metallic character बढ़ता जाएगा, तो high reactivity कारण, elements कभी भी free state में नहीं मिलते हैं, combined state में मिलते हैं, as block elements with exception of lithium and beryllium, form ionic compounds, यह जादा तर ionic compounds बनाता हैं, इसी कारण, और इसमें exception हैं, exceptions कौन से हैं, lithium and beryllium exceptions, clear, अब हम आते हैं, p block element में, अब साथ में अपना table रखके बैठिये, जो periodic table है, और देखते जाएए, कैसे reactivity, अब p block element पर आजाए, p block element जो होते हैं, यह किसमें, elements किसमें होते हैं यह, 13, 14, 15, 16, 17 and 18, यह p block element है, तो p plus s block element मिलके क्या बनता हैं, रिप्रेजेंटेटिव elements, रिप्रेजेंटेटिव elements बनाते हैं, तो outermost shell configuration जो p block की होती है, वो होती है, ns2 np, इसके configuration भी हम देखेंगे क्या है, तो इसकी जो configuration जो होती है, होती, ns2 np, 1-6, तो noble gases जो होते हैं, उनमें completely filled orbitals होते हैं, बहुत stable होते हैं, यह बहुत difficult है, stable arrangement में addition और remove करना, और इनकी बहुत low chemical reactivity होती है, low chemical reactivity, देखो सबके आपको properties पता होनी चाहर, उसकी elements जो 17th group है, उसको क्या बोलते हैं, halogens, और उसको बोलेंगे हम salt producers, 16th group है, उसको बोलते हैं, चाहल को जन्स, जो compound से और बनते हैं, और forming, देया और forming, चाहल को जन्स, जाहल को जन्स, देया और forming, ठीक है, यह जो दो ग्रूप elements के, high negative electron gain in effectively होती है इनके अंदर, और readily gain भी कर लेते हैं, they gain one or two electron to attain noble gas configuration, ठीक है, halogens तो पता है, chloride, bromides अभी इसी में, और दूसरा चाहल को जन्स है, और forming जो होता है, तो readily यह जल्दी से gain कर लेते हैं, one or two electron to attain noble gas configuration, यह सबकी qualities group wise हमें पता लग रही है, reactivity कैसी है, और इनकी electronic configuration कैसे है, तो metallic character जो होता है, increase होता है इसमें, इसमें क्या होता है, top to bottom इस तरह से लिखने से आपको top to bottom में क्या होता है, metallic character जो होता है, increase होता है, increases from top to bottom within a group and non-metical character increases across the period, यह किसमें होता है, group में, और period में क्या होता है, इनके अंदर, period में इनके non-metical character increases, non-metical, इस तरह से देखो division दिया है, character increases across the period, across the period, in this block, इस block में अगर आप horizontally जाओगे तो इनका non-metical character increase होगा, और vertically जब नीचे की तरफ जाओगे तो metallic character increase होगा, यह खासियत किसकी है, पी ग्रूप की, यहना पी ब्लॉक elements के चालकोजन्स और हैलोजन्स के बारे हम बताया है, तो across the period जब इनक्रूइफ करते हैं, मानले question लेते हैं हम यह आपे, on moving, across, the period in P-block oxidizing power का क्या होता है, oxidizing power oxidizing power of element क्या होता है, increase होती है, it will increase, oxidizing power, खाली noble gases में नहीं होगा, except noble gases, because, short में लिए बिकाउज, electron gain in definitely increases, electron gain करने की जो capacity है, वो increase हो जाएगी, increases, which show high tendency, gain करने की tendency, to gain electrons, इसलिए increase हो जाती है moving across the period increase हो जाती है पर noble gases में नहीं होती क्योंकि electron gain करने की tendency increase हो जाती है इन्थफली जो होती है भढ़ जाती है अब है d block elements जो आते हैं the d block elements जिनको हम बोलता है transition elements elements कहां पर है ये elements of group 3 to 12 group 3 to 12 कहां पर होते हैं ये आपना periodic table देखिए center में होता है periodic table के between s block and plebe s block और p block के बीच में होता है d block clear दीज़े गर करके हरे चीओ समझो तो clear होगी इसमें क्या होता है feeling of inner d orbitals by electrons जो d orbital है और इसको बोलते हैं d block elements elements जो होता है इनका general outer electronic configuration क्या होता है इनका electronic configuration होता है n minus 1 n minus 1 d 1 minus 10 n is 0 minus 2 इनका electronic configuration होता है clear तो यह सब metals है they all are दीखो हमें सब जो metals blocks है उनके characters और qualities properties पता होने चीए यह जाता क्या colored complexes बनाते हैं variable oxidation states होता है okay they have they all are metals they form colored complexes colored complexes बनाते हैं और they exhibit variable होती है oxidation states इनकी अलग-अलग होती है variable oxidation states और paramagnetic behavior होता है इनका paramagnetic होता है okay यह चार point हो गए एक हो है they are used as catalyst और जबकी इसमें exception क्या है zinc, cadmium और mercury इनकी electronic configuration होती है n-1 d10 ns2 they do not show property of show नहीं करते हैं they do not show don't show जो transition elements की properties हैं वो यह show नहीं करते हैं they do not show properties of transition elements इसी लिए उनको क्या कहते हैं उनको क्या कहते हैं उनको कहते हैं pseudo transmission pseudo transition elements इस पर भी एक छोटा question बन सकता है pseudo transition elements की इनको कहते हैं clear तो यह तो हो गया हमारा p block element d block element d block element can also be called transition elements इसलिए कहते हैं क्योंकि यह bridge बनाते हैं chemically active elements s block or active elements transition elements क्यों बोलते हैं क्योंकि यह bridge बनाते हैं d block element form a bridge between इसलिए transition elements बोला जाता है bridge between the chemically active s block क्या है it is chemically active chemically active s block के बीच में or less active elements less active elements के बीच में group बनाता है जो की इसमें 13 और 14 less clear अब आया गया f block elements हमने करीब करीब सभी elements पढ़ ली हैं अब last में हम पढ़ेंगे f block elements तो elements जो की last electron enter करता है किसी 7 f orbitals में anti-penalitimate shells are called f lock elements अब अब आया जिसमें लास्ट एलेक्ट्रों enter किसमें करता है 7 f orbitals और इसके shells of their anti-penalitimate shells तो two series होते हैं f lock elements है जिसमें 14 elements separately bottom of periodic table में होते हैं it is on the bottom of periodic table periodic table तो आप अपनी wall पे लगा के साथ में पढ़ते जाएं तो सबसे last में बहुर नीचे में देख रहे होगे एक elements bottom में predictable one है lengthenoids जो मैंने अभी पहले भी explain किया था lengthenoids जो की शुरू होते हैं z is equal to 58 से लेके to atomic number 70 बनता है और other row जो होती है वो होती है actinoids की other row is actinoids जो की atomic number 90 से start होती है और atomic number 103 तक रहती है clear और इनकी configuration क्या है electronic configuration इनकी है n-2 f n-14 n-1 d0-1 n-s-2 तो last electron added किया जाता है electron element में f orbital में तो two series of elements बनते हैं इसलिए इनको inner transition elements बोलते हैं इसलिए इनको क्या बोलते है inner transition elements inner transition elements बोलते हैं क्योंकि last electron added to each element is filled in f orbital जो भी last electron add किया जाएगा element में वो f orbital में भरेगा element properties of elements is filled in f all और ये सारे metals होते हैं ये तो मैं पहले भी discuss कर डिया they all are metals they all are metals तो properties जो elements की हैं इस series में जातर similar है और actinoids जो होते हैं उनकी complex chemistry होती है corresponding lengthenides की possible line number of oxygen states भी होती है इनकी actinoids जो होते हैं वो radioactive elements होते हैं एक्टिनोइड जो होते हैं वो radioactive elements होते हैं इसमें इसमें corresponding lengthenoids होते हैं line number of oxidation state होती है इन में और all actinoids are all all actinoids are radioactive elements after uranium जो है अपि इरडिक टेबल में देखिए elements after जो uranium है आपको learn होता जाएगा कि कैसे इसको कितने अच्छे form में classify किया गया uranium जो होते हैं उनको बोलते हैं trans uranium metals हम उसको बोलते हैं trans uranium metals और actinoids में क्या होता है यह जो है यह natural uranium यह natural radioactive है और 11 elements जो है 11 elements NP to LA यह क्या है manmade radio कितने easy लिए आपको फिर lan हो जाएगा manmade radio तो इस तरह से यह हो गया हमारे F block elements हमने S, P, D, F यह F block elements के बारे में हमने पढ़ा इससे पहले हमने D block elements के बारे में पढ़ा फिर हमने P block elements भी पढ़ चुके S block भी पढ़ चुके और हमने electronic configuration भी पढ़ा और कैसे group wise electronic configuration कैसे है इसको भी हमने detail में study किया तो कई बार इसमें elements discover किये गए electronic configuration आपने भी पहले बताया था कौन से number तक आप दे सकते हैं तो यह हमने सारे elements के बारे में पढ़ लिया अब हम इसमें आगे पढ़ेंगे classification of elements metals non metals metalloids फिर आएगा periodic trends क्या है physical properties में periodic trends क्या है covalent radius क्या है metallic radius ionic radius इन सब को हम discuss करेंगे कल तो आज hope जो आज मैंने आपको पढ़ाया है you have understand it well अच्छे समझ आ गया होगा तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब तेंक यू